नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Rahul Mishra and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, फ्रेम में जो कार दिख रहा है, किसको नहीं पता ये कौन सा कार है। बच्चे से लेके बूढ़े जवान सभी लोग इस कार के दीवाने हैं, लड़कियां औरतें सब लोग इस कार के दीवाने हैं। और अब जाके जो सबसे मेन प्रॉब्लम था ना इस कार का, जो कि थ्री डोर, वो अब एकदम रिजॉल्व होने वाला है, चेंज होने वाला है, क्योंकि महिंद्रा बहुत ही जल्द इसको 5 डोर में लेके आने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बेसिकली बात करूंगा मैं कि महिंद्रा Thar 5 door कब लॉन्च हो रहा है, प्राइस क्या रहेगा और साथ ही साथ क्या क्या तब्दीलियां रहेंगे। मेरे पास 5 डोर वाला तो नहीं है, लेकिन 3 डोर Thar है, तो इसमें मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि कहाँ कहाँ आपको चेंजमेंट मेजर दिखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले बता दूँ, महिंद्रा Thar 5 डोर अब नए नाम से बिकेगा, जो कि है महिंद्रा Thar armada. और ये 5 डोर में अवेलेबल रहेगा। स्टार्टिंग में इसमें मात्र आपको फोर बाई फोर का ही ऑप्शन मिलेगा और फोर बाई टू इनिशियली आपको नहीं मिलेगा। साथ ही साथ इसका Launch date मैं आपको बता दे रहा हूँ, 15 अगस्त 2024 को आने वाले ये समय में लॉन्च हो जाएगा। ज़्यादा समय नहीं रह गया है, तो आप भी अगर Thar खरीदना चाहते हैं तो थोड़ा सा रुक जाइए और Thar को खरीदे 5 डोर में, जो कि ज़्यादा बढ़िया रहेगा, फैमिलियर रहेगा और प्रैक्टिकल भी ज़्यादा रहेगा। तो दोस्तों, आते हैं इंजन के तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी गाड़ी का, और Thar में तो भाई इंजन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो मैं आपको बता दूं, 5 डोर Thar में यही वाला इंजन आपको कैरी फॉरवर्ड मिलेगा, जो कि डीजल में आपको मिल जाता है 2.2 लीटर का टर्बो चार डीजल इंजन। पावर की बात करें मिल जाता है 130 bhp और टॉर्क आपको मिल जाता है इसमें 300 एनएम, जो कि बहुत बढ़िया है। साथ ही साथ पेट्रोल का भी विकल्प आपको मिल जाएगा, जो कि 2.0 लीटर का इंजन रहेगा और पावर की बात करें तो उसमें मिल जाएगा आपको 150 bhp और टॉर्क मिल जाएगा 320 एनएम, जो कि बहुत बढ़िया पावर है। और ट्रांसमिशन की बात करें तो वही 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जो कि बढ़िया है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अब डिजाइन की तरफ, जो कि लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है अपने तरफ, क्योंकि पावर से पहले तो लोग इसके डिजाइन और इसके लुक्स का बहुत ज़्यादा दीवाना है। तो मैं आपको बता दूँ, डिजाइन में कुछ खास चेंजमेंट आपको नहीं दिखेगा बाहर की तरफ से। बस मेन इसका जो लेंथ है ना, गाड़ी का लेंथ थोड़ा सा लंबा है, लंबा लेंथ और लंबा आपको व्हील बेस मिल जाएगा, जिससे अंदर कैबिन स्पेस भी बढ़िया मिलेगा और थोड़ी सी लंबी दिखेगी गाड़ी। अभी फिलहाल ये गाड़ी सब 4 मीटर है, तो ये जो नया वाला Thar आएगा ना, ये 4 मीटर से ज़्यादा बड़ा रहेगा। अब देखिए, मेन चेंजमेंट इसके फ्रंट में मिलेगा। फ्रंट वाला जो ग्रिल है, पर्टिकुलर ग्रिल का डिजाइन आपको काफ़ी ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा, जो कि ज़बरदस्त लगेगा। हालांकि अभी जो करंटली आता है ये वाला भी बहुत बढ़िया लगता है, लेकिन आफ्टर मार्केट लोग इसमें जीप रैंगलर वगैरह का अपडेट करा देते हैं। और लाइट की बात करें तो लाइट भी हो सकता है आपको चेंजमेंट देखने को मिल जाए, हो सकता है इसमें एलईडी का सेटअप अप मिल जाए और साथ ही साथ डे टाइम रनिंग लाइट में भी कुछ ना कुछ तब्दीली मिलेगा आपको। की बात करें पीछे में, तो पीछे में आपको वही माउंटेड आपको व्हील मिल जाएंगे, साथ ही साथ इसके बम्पर में कुछ ना कुछ चेंजमेंट देखने को मिलेगा, जो कि थोड़ा बहुत डिफ्रेंशिएट करेगा इसके 3 डोर और 5 डोर में, और बढ़िया बात है। बाकी लाइट्स वगैरह की बात करें, टेल लाइट वगैरह सिमिलर रहने वाले हैं करंट वाले वर्जन से ही। अब देखिए साइड में व्हील की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है 18 इंच के अलॉय व्हील, नए वाले Thar four by four five door में आपको मिलेगा 19 इंच का एलॉय व्हील, जो कि इससे ज़्यादा बड़ा रहेगा। साथ ही साथ डिजाइन भी कुछ ना कुछ इसमें चेंजमेंट देखने को मिलेगा जो कि बढ़िया रहेगा। अब देखिए सबसे मेन चेंजमेंट क्या रहेगा, यहाँ पे जो बेसिकली आप देख रहे हैं सिंगल डोर है और इसी रास्ते आपको एक्सेस करके अंदर जाना पड़ता है सेकंड वाले रो में। लेकिन अब नए वाले Thar में आपको यहाँ पे एक डोर मिल जाएगा जो कि बहुत बढ़िया बात है। और साथ ही साथ इसका जो डोर हैंडल है ना, यहाँ पे देखिए नॉर्मली इस गाड़ियों में किसी भी गाड़ी में यहाँ पे रहता है, लेकिन जो Thar जो नया वाला आएगा 5 डोर आएगा उसमें door handle just like Swift देगा और यहाँ पे ऊपर की तरफ देगा, तो अपर साइड से माउंटेड रहेगा और उसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं और बैठ सकते हैं। जहाँ बात करें इसके हाइट का, तो हाइट तो सिमिलर ही रहेगा, 226 एम का ही ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। तो भाई अगर आप बैठने जाएंगे तो आपको पैर तो ऊपर करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए लगभग लगभग एक से डेढ़ फीट का ऊंचाई लगभग हो जाता है, लगभग लगभग। तो भाई इतना ऊपर आपको आके तब जाके बैठना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं मशक्क़त तो होगा बैठने में। जो थोड़ा सा बूढ़े बुजुर्ग हैं उनके लिए स्पेशली थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा बैठने में। अब ओ आर वी एम का तो मुझे नहीं पता कि ऑटो फोल्ड वगैरह आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन ये जो यहाँ पे इंडिकेटर देता है ना फेंडर पे या फिर ये जो बम्पर है इस पर जो इंडिकेटर देता है, ये बहुत ज़्यादा बकवास लगता है। इसको आई विश अगर यहाँ पे कर देता तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। साथ ही साथ अगर ऑटो फोल्डिंग वगैरह सिस्टम आ जाता है तो बढ़िया रहता, लोगों को बाद में अपग्रेड वगैरह कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब दोस्तों बढ़ते हैं और अंदर में देखेंगे कि क्या क्या चेंजमेंट आपको मिलेगा नए 5 डोर Thar में। तो रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह का तो मुझे नहीं पता, लेकिन भाई यहाँ पे आपको स्टेयरिंग में ज़रूर चेंजमेंट देखने को मिल जाएगा, स्टेयरिंग वगैरह इसका चेंज मिलेगा। साथ ही साथ सीट वगैरह, सीट सीट वगैरह में कुछ ना कुछ डिजाइन में चेंजमेंट आपको देखने मिलेगा और कई सारे आपको एडवांस फीचर्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें तो अब जो नया 5 डोर Thar आएगा उसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। हालांकि ये वाला भी ठीक ठाक मिल जाता है, इन्फॉर्मेशन वगैरह भी ठीक ठाक मिल जाते हैं। साथ ही साथ आपको एकदम नया बड़ा स्क्रीन में टच स्क्रीन मिल जाएगा, जिसमें आपको वायरलेस कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाएगा। डैशबोर्ड वगैरह में जो थीम है ना, कलर थीम कुछ ना कुछ चेंजमेंट जरूर करेगा। देखिए यहाँ पे कार्बन वगैरह फिनिशिंग दिया हुआ है, तो इसमें कुछ ना कुछ तब्दीली जरूर करेगा। साथ ही साथ ये I R V M आप पर्टिकुलर देख रहे हैं ना, ये आपको मैनुअल I R V M मिल रहा है टॉप मॉडल में भी। तो अब नए वाले Thar में आपको ऑटो डिमिंग I R V M मिलेगा, जो कि एक बढ़िया विकल्प रहेगा और साथ ही साथ एडवांस फीचर भी रहेंगे इसमें कई सारे जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट भी मिल जाएगा, हालांकि ये आफ्टर मार्केट मैंने लगवाया है। एक और चेंजमेंट मेजर आपको दिखेगा, यहाँ पे आपको अब सनरूफ का ऑप्शन मिल जाएगा, छोटा सा एक सनरूफ देगा, क्योंकि लोगों का बहुत ज़्यादा डिमांड है यार सनरूफ का। और टॉप मॉडल में अमूमन अब आज के डेट में सनरूफ हर गाड़ियों में मिल ही जा रहा है, तो Thar भी कहाँ कमी छोड़े। और ये जो आप रूफ का डिज़ाइन देख रहे हैं, ये वाला भी डिज़ाइन आपको कहीं ना कहीं चेंजमेंट देखने को मिलेगा। वही जो कार आते हैं नॉर्मल स्कॉर्पियो हो गया या फिर आपका एक्स वी थ्री डबल हो गया, सेवन डबल हो गया, उसी की तरह सिमिलर आपको रूफ का डिज़ाइन मिलेगा, जो कि कपड़े वगैरह का फैब्रिक वगैरह टाइप का लगा रहता है। हालांकि पर्सनली अगर देखा जाए मुझे तो ये वाला काफ़ी रफ एंड टफ लगता है, दिखने में काफ़ी सॉलिड लगता है, लेकिन वो वाला देखिए लोगों को कितना ज़्यादा पसंद आता है। अब देखिए ये है बूट स्पेस यार, करेंटली जो थ्री डोर आता है ना उसका बूट स्पेस कितना ज़्यादा कम बूट स्पेस है यार, इसमें कुछ भी आप नहीं रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जस्ट मैंने गाड़ी का कवर रखा है, टूल किट वगैरह रखा है, कुछ भी नहीं रखा है। और इसमें अगर बैग वगैरह रखना हो ना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, बहुत मशक्क़त होता है। तो भाई अब जो नया Thar आएगा 5 डोर, उसका जब लेंथ बढ़ा हुआ है तो नो डाउट उसका जो बूट स्पेस है वो भी बढ़ेगा, तो आप इजीली कोई भी ट्रैवल कर सकते हैं। मुझे लगता है जो नया वाला Thar आ रहा है वो भी 4 सीटर ही रहेगा, 5 सीटर आई थिंक नहीं रहेगा। फिर भी जो पीछे का कंफर्ट रहेगा एज कंपेयर टू करंट वाला वर्जन, उससे काफ़ी ज़्यादा सॉलिड रहेगा। ये अभी आप सीट देख सकते हैं, देखिए कुछ इस तरीके का सीट मिलता है। रिक्लाइन एंगल वगैरह काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। ये आफ्टर मार्केट आर्मरेस्ट आप देख रहे हैं, कंपनी फिटेड नहीं आता है। हाँ तो दोस्तों अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है, प्राइस। क्योंकि भाई कोई कार खरीदने आता है ना तो सबसे पहले देखता है कितने का वो कार उसको पड़ रहा है। तो मैं आपको बता दूं करेंटली जो Thar का प्राइस है ना फोर बाई फोर का, उसका मान के चलिए लगभग चार से छः लाख रुपया और एड ऑन कर दीजिए, कम से कम 4 लाख रुपया कैसे भी करके, उतना तो महंगा होगा ही होगा, क्योंकि एडवांस फीचर आना है। साथ ही साथ यार मेन इंपॉर्टेंट इसका लंबाई बढ़ जा रहा है, डोर एक बढ़ रहा है दोनों तरफ, मतलब दो डोर बढ़ रहा है, 5 डोर हो जा रहा है, तो कहीं ना कहीं इसका प्राइस बढ़ेगा। और रोड प्रेजेंस वगैरह देखा जाए तो सेम ही सेम रहेगा। मैं आपको बता दूं ये 3 डोर वाला भी Thar बिकते ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि ये डिसकंटिन्यू हो जाएगा। तो ऐसा जिसके पास ये Thar है वो ऐसा मत सोचे भाई अब मेरा Thar मतलब पुराना हो गया, ऐसा कुछ हो गया, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है भाई, लोगों का पसंद है। जस्ट लाइक हैरियर है ना, हैरियर बहुत ज़्यादा पॉपुलर कार था और हैरियर को थोड़ा सा एक्सटेंड करके सफारी उसका नाम दे दिया, तो वही यहाँ पे भी Thar करेगा। और Thar का वही थोड़ा एक्सटेंड करके बाकी फीचर और जो भी है बिल्ड क्वालिटी वगैरह सिमिलर रहेगा, उसी का नाम Thar armada कर देगा। बाकी पूरा फैमिली को टारगेट करने वाला कार रहेगा, कंफर्ट का एकदम मतलब बढ़िया रहेगा। मेन कंपटीशन इस कार का रहेगा जो 5 डोर आ रहा है जिमनी का, जिमनी के साथ कंपटीशन रहेगा। हालांकि इंजन वाइज तो कहीं ना कहीं टिकने वाला नहीं है जिमनी इसके सामने, लेकिन वही जो कंफर्ट का रहता है ना बात, वहाँ पे Thar कुछ ना कुछ करना चाह रहा था, इसीलिए 5 डोर में अब इसको ले आए और लोगों का डिमांड भी बहुत ज़्यादा था। तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो, आशा करता हूँ आप लोगों को बढ़िया लगा होगा। और आगे कोई भी अपडेट Thar के रिगार्डिंग, 5 डोर वाले के Thar के रिगार्डिंग आएगा तो आपको बताऊंगा। और बहुत ही जल्द महिंद्रा ऑफिशियली इसका बुकिंग भी शुरू कर देगा, तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो इसको बुक कर सकते हैं अपने नियरेस्ट शोरूम या फिर ऑनलाइन भी। तो बढ़िया विकल्प रहेगा आपके लिए अगर आप एक रगड़ एसयूवी की तलाश में जो कि एकदम मस्कुलर लुक में हो और रोड पे लोग आपको मुड़ मुड़ के देखते रहें, तो ये वाला एसयूवी आपके लिए परफेक्ट रहेगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे अच्छे वीडियो के लिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much for watching.